आज जो न्यूस चैनल्स के माध्यम से चित्रपूरे देश के सामने आ रहे हैं, प्रमुकता कई राजनेतिक दलों के कारेकरता हाथ में डंडा लिये अथ्वा अराजक तत्वों के साथ जाकर सामान्य मंडियों में गतविधियों को बंद करने का दुस्साहस कर रहे हैं। देश की जनता का स्वयम अपनी दिंचर्या को चलाए रखना, देश की जनता का स्वयम बाहर आकर अपने कामों को अपनी गतविधियों को सोचारू ढंक से चलाना इस बात का संकेत है कि भारत बंद नहीं होना चाहता नहीं भारत बंद है, बंद है तो विपक्ष की कुनीति बंध है बंध है तो विपक्ष का भ्रष्टा चार बंध है और इसलिए एक बोखलाया हुआ विपक्ष जो वोट के माध्यम से जनता का समर्थन नहीं प्राप्त कर पाया वो विपक्ष आज कानून व्यवस्था को भन करने में उतारू हो चुका है ताकि वो अपनी राजनीत चमका सके आपको भली भाती याद है कि जब ये बिल प्रस्तुत हुआ था देश की संसद में विपक्ष ने एक भ्रहम चैलाया था कि एपीमसी की मंडिया भारत सरकार बंध कर दीगी ऐसा कुछ नहीं हुआ भारत सरकार ने एपीमसी के कानून को हाथ तक नहीं लगाया एक भ्रहम चैलाया कि MSP का आपरेशन भारत सरकार बंध कर दीगी भारत सरकार ने सदन में संसद में और सदन के बाहर अश्वस्त किया कि MSP की ऑपरेशन और भेटर तरीके से चलाई भारतिय जनता पार्टिनित एंडिया की सरकार ने और इसका प्रमाण ये है कि 5 December तक धान की खरीदारी में 33 लाग किसानों से भारत सरकार ने 336 लाग मेट्रिक टन गान इसमें प्रक्योर किया MSP आपरेशन में और 60,000 करोड से जादा पैसा सीधा किसानों को मोहिया कराया और जो किसान लाभानवित हुए इस MSP आपरेशन में उसमें से 60% किसान पंजाब के हैं तो आज ये विपक्षी दलों का जो रुख है ना वो चाहते थी कि reform हो agriculture में ना वो चाहते हैं कि किसान का उत्थान हो और इसलिए आज वो इस प्रकार से देश में शांती को कानून व्यवस्था को भंग करने में उतारू है माम 33 लाग किसानों का इस कानून के पारित होने के बाद MSP operation में भाग लेना इस बात का संकेद है कि किसान समझता है भारत सरकार के प्रतिवधता क्या है किसान भारत सरकार के वचनों पर विश्वास करता है ये 33 लाग किसान देश के सिर्फ धान की खरीदारी में भारत की जनता को और विशेश रूप से विपक्षी दलों को इसंकेद दे रहे हैं साथ ही आज जो एफपियोस के माध्यम से किसान संगठित हुरा है ये भारत सरकार की पहल थी नरेंद्र मोदी के नेत्रितों में कि हम 10,000 एफपियोस देश में बनाएं और उसके लिए विशेश रूप से 6,000 करोड रुपया आवंटित किया गया साथ ही किसान ने कभी किसान सम्मान निदी भारत सरकार से मांगा नहीं खुद आगे बढ़कर नरेंद्र मोदी की सरकार ने 6,000 रुपये 10 वर्षों के लिए किसान के लिए सुनिश्चित कराया 5 डिसेंबर तक मैम 14 करोड किसानों को 90,000 करोड से जादा रुपया उनके बैंक के खाते में देने वाली सरकार और कोई नहीं नरेंद्र मोदी की सरकार है और जो विपक्ष आज इतना सारा हंगामा करने पर उतारू है जब इनके पास सत्ता थी साल 2009 से लेकर साल 2014 तक इन लोगों ने मात्र तीन लाग करोड का ही MSP आपरेशन किया गत पाँच वर्षों में मोदी सरकार ने आठ लाग करोड रुपया का MSP आपरेशन किया इस देश में कहीं न कहीं एक interference है कि आराजकता फैले जब आपको याद होगा इस बिल के संदर में चर्चा हो रही थी तो पंजाब की सरकार ने अपने राजनीतिक दल और अपनी राजनीतिक मनशा को इस बात से प्रस्तुत के आदेश के सामने कि उन्होंने बकाइदा ओर निकाला कि सबको बंद में अथवा सबको आइजिटेशन में भाग लेना है तो जहां आप राजनीतिकरन करते हैं वहां आपको इस प्रकार की दुविधाएं दिखती हैं कि विपक्ष जो दिल्ली में गजेट नोडिफिकेशन निकालता है इस फार्म बिल का वही विपक्ष आज द पांच डिसेंबर तक सेप्टेंबर से लिगे डिसेंबर तक जो ऑपरेशन चला उसमें 33 लाग किसानों में से 60 परसेंट तो पंजाब के हैं तो क्या प्रेजिडेंट को दिखाएंगे अपने वो चिठियां क्या वो प्रेजिडेंट को दिखाएंगे अपना ही इंटर्वि और एक किसान धुले महाराष्ट का किसान जो दरदर की ठोकरे खा रहा था इस बिल के पारित होने से पहले मक्के की उसकी जो फसल उसने बेची थी उसके तीन लाख रुपे दे नहीं रहे था लोग इस बिल के आने के बाद वो SDM स्तर पे जाकर अपनी कंप्लेंड डर्ज कराता है और अपने पूरे पैसे पाता है उस धुले महाराष्ट में सरकार किसकी है भाजपा की नहीं है पवारसा वहाँ पर सरकार चला रहे हैं वहाँ के किसान ने स्वयम प्रमान दिया है कि इस किसान सुधार बिल के माध्यम से उसकी कितनी मदद हुई है तो क्या विपक्ष को दिक्कत इस बात की है कि अब किसान के पास कानूनी सहारा है कि वो मदद पा सकता है वो न्याय पा सकता है और अब वो विपक्ष के नेताओं के चक्कर नहीं काटेगा इंसाफ पाने के लिए इंस जुकने वाला नहीं है देश आगे बढ़ता रहेगा विकासपत पर देश का किसान खुशाल होगा यह हमारी प्रतिबद्धता भी है और इसका प्रमान नरेंदर मोधी की सरकार कई विश्यों के माध्यम से दे चुकी है अर्विन केजडिवाल ने फार्म बिल के प्रति अपना समर्थन तब व्यक्त कर दिया था जब उन्होंने इसे गजेट नोटिफाइक कर दिया गजेट नोटिफिकेशन सरकार तब करती है जब प्रशासनिक और राजनेतिक धंग से एक प्रस्ताव को वो स्वीकृत करते हैं तो अर्विन केजडिवाल ने तो अपनी स्वीकृती पहले से दे दी है इस कानून को जो किसान एजिटेट कर रहे हैं मनेस्टा नरें सिंग टोमर से भी मिल रहे हैं वातलाब चल रही है बहुत सारी अमेंडमेंट्स पर बात ही है कि MSP सरकार ने क्लियर किया है दी जाएगी APMC में शंशोधन उस तरीके से नहीं होगा अगमंडिया बंद नहीं होगी स्टेट लॉज देखे आश्वासन देना और आश्वासन की पूर्ती का प्रमान देना ये दोनों चीज़ें हम कर चुके हैं यही भ्रहम पहलाया था जब प्रस्तुत हुआ था देश की संसद में तब भी हमने कहा था MSP का आपरेशन बंद नहीं होगा अभी आपको दुबारा मैं प्रमान दे रही हूँ कि इस बिल के पारित होने के बाद 336 लाख मेट्रिक टन धान की खरीदारी 33 लाख किसानों से हो चुकी है 60,000 करोड रुपया से ज़ादा इनके खाते में जा चुका है 60 प्रतिशत इन में से सिरफ और सिरफ पंजाब के किसान है इससे बड़ा प्रमान क्या होगा ये खरीदारी मंडियों में हुई इसका मतलब विपक्ष ने जो भ्रहम पहला कि मंडी बंद हो जाएगी वो भी जूट विपक्ष का जूट और सरकार की प्रार्थमिक्ता प्रमानित हो चुकी है भारत सरकार प्रतिबद्ध है किसान उत्थान के प्रति भारत सरकार प्रतिबद्ध है कि आप एक संविधानिक धाचे में चर्चा करें वारता करें और उस प्रतिबद्धता का प्रमाण भारत सरकार की अधिकारी कृशी मंत्री प्यूश गोएल जी इन सब के वारता लाप में उपस्थित होकर दिन भर की चर्चा में भाग लेकर हमने संकेत दे दिया है सरकार मोदी जी की पहले से ही माईगव बनाने वाले भी भारत सरकार की मोदी सरकार की एक पहल थी कि आप चाहे व्यक्तिगत रूप से मिलना चाहे अथवा भारत सरकार से डिजिटली संबाद करना चाहे ये सारी व्यवस्थाएं सुनिश्चत करने का काम मोधी सरकार नहीं किया है आज जो आप दृष्चे देख रहे हैं देश भर में राजक्ता फहलाने वाले वो विपक्ष की पार्टी के कारे करताओं कि वो दृष्चे भारत कभी भूलेगा नहीं? धन्यवाजी जिसके अपने जीजा जी बैटके किसान की जमीन लूटते हैं वो किसकी सरकार चला रहे थे UPA के शासन में वो देश भली भाती जानता है राजक्ता गांदी अगर सच में किसान हित में चर्चा करना चाहते तो वो संसत से गायब क्यूं थे जब इन बिलों पर चर्चा हो रही थे? वो क्यूं 2013 में जाकर एक प्रेस कॉंफरेंस करते हैं और कहते हैं APMC में से सबजी और फलों को डिलिस्ट करो? रावूल गांदी के नेत्रित्म में प्रेस के मैनिफेस्टों में लिखा गया साल 2019 में कि वो APMC का कानों उखाड कर फैंक देंगे रावूल गांदी ने का और उनकी पार्टी ने का कि Essential Commodities Act पुरानी हो चुकिए इसको बदलनी की ज़रूरत है तो रावूल गांदी खुद अपनी दिक्कत है वो देश की दिक्कत नहीं बन सकते है